यहां आलीशान पार्क बनाया जाएगा अनपढ़ों के लिए, वहां अनपढ़ लोग आके बैठेंगे और बच्चों के स्कूल गिराए जाएंगे। यह है देश का राष्ट्रीय अनपढ़ भवन, बीजेपी का दफ्तर। लेकिन नरेंद्र MODI जी की सरकार मासूम बच्चों के स्कूल पे बुलडोजर चलाने जा रही है। इस स्कूल में 350 बच्चे पढ़ते हैं। भारतीय जनता पार्टी के दफ्तर के ठीक बगल का स्कूल, उस स्कूल पर बुलडोजर चलाने की भारतीय जनता पार्टी ने पूरी तैयारी और कोशिश कर ली। और भारतीय जनता पार्टी जो अनपढ़ों की देश की सबसे बड़ी जमात है, वो जमात और उसकी सरकारें मिलकर पूरे देश में 60,000 स्कूल बंद करते हैं। भारतीय जनता पार्टी जो अनपढ़ों की देश की सबसे बड़ी जमात है, वो जमात और उसकी सरकारें मिलकर पूरे देश में 60,000 स्कूल बंद करते हैं। 60,000 सरकारी स्कूल बंद कर चुकी है भारतीय जनता पार्टी। और जब इस अनपढ़ों की जमात का सबसे बड़ा भवन बना, दिल्ली का भारतीय जनता पार्टी का दफ्तर बना, तो इन्होंने पहला लक्ष्य अपना निर्धारित किया। बोले इस दफ्तर के बनने के बाद सबसे पहले क्या करना है? बच्चों के स्कूल पे कब्जा करना है। अभी तक आपने माफियाओं पे बुलडोजर सुना होगा, गुंडों पे बुलडोजर सुना होगा, लेकिन नरेंद्र MODI जी की सरकार मासूम बच्चों के स्कूल पे बुलडोजर चलाने जा रही है। जिस स्कूल में 350 बच्चे पढ़ते हैं, भारतीय जनता पार्टी के दफ्तर के ठीक बगल का स्कूल, उस स्कूल पर बुलडोजर चलाने की भारतीय जनता पार्टी ने पूरी तैयारी और कोशिश कर ली और उससे संबंधित तमाम ऑर्डर और कागज है। आप देख सकते हैं कि किस तरह से इस देश की शिक्षा में बिल्कुल यकीन न रखने वाले लोग, अनपढ़ों की जमात और ऐसे प्रधानमंत्री जो सबका साथ सबका विकास की बात करते हैं, 27 साल के बाद जब उनको गुजरात में जाना पड़ता है तो एक आर्टिफिशियल स्कूल में जाके फोटो खिंचवाते हैं। एक स्कूल पूरे गुजरात में ऐसा नहीं बना पाते जिसमें जाकर वो अपनी फोटो खिंचवा सके। और जब आप अपना दफ्तर बना रहे हैं MODI जी, उसका उद्घाटन कर रहे हैं, उद्घाटन के मौके पर बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं और साथ ही साथ मासूम बच्चों के स्कूल पे बुलडोजर चलाने की तैयारी कर रहे हैं। यह अत्यंत शर्मनाक और मैं ये कहूंगा कि शिक्षा को, बच्चों के स्कूल को रौंदने का भारतीय जनता पार्टी का प्रयास है। आम आदमी पार्टी हर स्तर पे इसका विरोध करेगी और मैं आपको अब वो स्कूल दिखाना चाहूंगा जो भारतीय जनता पार्टी के दफ्तर के बगल है, जिसके ऊपर बुलडोजर चलाने की, जिसको गिराने की, जिसको ध्वस्त करने की पूरी तैयारी नरेंद्र MODI जी ने कर ली है। जिस दिन बीजेपी के दफ्तर का उद्घाटन हुआ उसी दिन इस स्कूल को दफन करने की भी कहानी लिखी गई। ये पहले आप स्कूल की बिल्डिंग देखिए। यह है देश का राष्ट्रीय अनपढ़ भवन, बीजेपी का दफ्तर। यह है वो सरकारी स्कूल, ये वो स्कूल है
स्कूल का फोटो लगा दीजिए।
जिसके ऊपर बुलडोजर चलाने की भारतीय जनता पार्टी तैयारी कर रही है। इसकी स्कूल की फोटो भी, ये स्कूल की फोटो है, ये स्कूल की फोटो है, ये एमसीडी का स्कूल है और इसमें अलग अलग समय पे ये प्रस्ताव बनाए गए हैं। सीपीडब्ल्यूडी ने इसको ध्वस्त करने का, गिराने का, तोड़ने का, स्कूल शिफ्ट करने का आदेश दिया है। यहां आलीशान पार्क बनाया जाएगा अनपढ़ों के लिए, वहां अनपढ़ लोग आके बैठेंगे और बच्चों के स्कूल गिराए जाएंगे। यह है पूरी योजना।